हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का अपने YouTube channel all ideas notification channel में। Food safety officer recruitment notification जारी हुई है government of Tamil Nadu से। लेटेस्ट नोटिफिकेशन है, male female both candidate eligible है। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। बेसिक सैलरी जो आपकी यहाँ पे होने वाली है पैंतीस हज़ार नौ सौ से स्टार्ट होगी आपकी बेसिक सैलरी है। लास्ट डेट फॉर एप्लीकेशन, यहाँ पे अपने आवेदन करने की जो अंतिम तिथि है अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। और स्टार्टिंग जो है अभी से स्टार्ट हो चुकी है, तो आप इस फॉर्म को फिल कीजिएगा। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट जो है वो हम नोटिफिकेशन में ही क्लियर करेंगे। तो नोटिफिकेशन में सबसे पहले आगे बढ़ते हैं। नोटिफिकेशन में जाने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि वीडियो के जितने भी नोटिफिकेशन होंगे वो सबसे पहले आप तक पहुँच सकेंगे। तो चलिए चलते हैं नोटिफिकेशन की तरफ। ये रहा हमारा official notification government of Tamil Nadu medical service recruitment board MRB के साइट से ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हुआ है। तेरह दस दो हज़ार इक्कीस से ये vacancy पब्लिश हुई है, तेरह तारीख से। इसमें सबसे पहले बात कर लेते हैं टोटल vacancy की। तो पोस्ट जो है नंबर सेफ्टी ऑफिसर की होगी, फुल food safety officer की जहां यहाँ पे पोस्ट होगी, जिसमें टोटल vacancy जो है एक सौ उन्नीस vacancy यहाँ पे होने वाली है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ vacancy, अब हम देख लेते हैं कि किस किस कैटेगरी से कितने कितने पोस्ट यहाँ पे अवेलेबल है। तो जीटी कैंडिडेट के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं टोटल vacancy जो है थर्टी सेवन है, बीसी कैंडिडेट के लिए थर्टी वन, बीसीएम के लिए फोर, एमबीसी वी के लिए twelve, MBC and DNC के लिए नाइन पोस्ट अवेलेबल है, एमबीसी के लिए three, SC eighteen eighteen, SCA के लिए फोर, एसटी कैंडिडेट के लिए एक एंड टोटल जो है vacancy एक सौ उन्नीस यहाँ पे होने वाली है। ऊपर में जैसे जी टी बी सी के फुल फॉर्म नहीं जानकारी होगी तो आप यहाँ से चेक कर पाएंगे कि बी सी का मतलब यहाँ पे फुल फॉर्म दिया गया है। बी सी का backward class, B C M backward class Muslim, P W B D person with bench mark, disability जी में general, G T general turns. इस तरह से आप चेक कर लीजिएगा जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते होंगे। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हैं। तो नोटिफिकेशन जो जारी हुई है तेरह दस दो हज़ार इक्कीस से इसमें पब्लिश हुई है। तो लास्ट डेट एप्लीकेशन का इसमें लास्ट डेट जो है आवेदन करने की अट्ठाईस दस दो हज़ार इक्कीस से आप इसमें आवेदन कर पाइएगा। और एग्ज़ाम जो होने वाली है इसमें आपकी रिटन एग्ज़ाम होगी, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगी। तो अभी एग्ज़ाम जो है नवंबर दो हज़ार इक्कीस में दिया गया है, लेकिन किस तारीख को होगी ये अभी क्लियर नहीं किया गया है। तो आप इस जब अप्लाई कीजिएगा तो इसको बार बार चेक करते रहिएगा, नोटिफिकेशन में आते रहेगा, पता चल जाएगा इससे आपको।
और इसमें एग्ज़ाम जो होने वाली है अंडर ग्रेजुएट लेवल की एग्ज़ाम होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं under graduate level examination 200 objective type question होगा। एमसीक्यू क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा जिसमें नंबर ऑफ क्वेश्चन होगा 200। स्केल ऑफ पे की बात करें तो लेवल 13 से आपको यहाँ पे सैलरी मिलने वाली है 35,900 से 1,13,500 तक आपकी सैलरी यहाँ पे होने वाली है। अब हम age limit देख लेते हैं कि कौन-कौन से कैंडिडेट के लिए कितना age limit इसमें रखा गया है, मैक्सिमम मिनिमम क्या एज है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं category of candidate and maximum age दिया हुआ है। SC candidate, ST candidate, MBC, DNC, ये सभी का अगर आपको फुल फॉर्म नहीं है तो पता नहीं है तो नोटिफिकेशन में क्लियर किया गया, इसका फुल फॉर्म दिया गया है। तो एससी कैंडिडेट के लिए 59 ईयर जो है एज मिनी मैक्सिमम एज दिया गया है, जहाँ पे आप देख सकते हैं 1/7/2021 के बेसिस पे यहाँ पे आपको काउंट किया जाएगा। इस तारीख से आपका काउंट होगा मैक्सिमम मिनिमम एज। उसके बाद अदर में देख लेते हैं 32 ईयर है जिसमें आपका 1/7/2021 तक इसमें भी काउंट किया जाएगा। Differently able candidate belonging to others, इसमें भी आपको 42 साल रखा गया है, मैक्सिमम एज 1/7/2021 तक। एक्स सर्विस मैन की बात करें तो 48 ईयर जो है एज मैक्सिमम एज है, इसमें भी आपको 1/7/2021 के बेसिस पे काउंट किया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं एग्ज़ाम जो होगी वो किस टाइप से होगी, कितने घंटे का आपको समय मिलेगा। तो एग्ज़ाम जो आपका होगा दो घंटे का समय आपको मिलता है। मैक्सिमम मार्क्स जो है इसमें आपको 100 क्वेश्चन का होगा। S C, S T, S C A candidate के लिए यहाँ पे आप देख सकते हैं क्वालिफाई का जो मार्क्स है 30 मार्क्स इसमें होना ज़रूरी है, तभी आप इसको एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। एंड अदर कैंडिडेट के लिए 35 मार्क्स होना ज़रूरी है, तब आप इस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाइएगा। इसमें जो है आपका क्वेश्चन पेपर जो है सिर्फ इंग्लिश लैंग्वेज में होगा, जिसमें 200 ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन होंगे। निगेटिव मार्क जो है इसमें नहीं है, आपकी कोई भी निगेटिव मार्किंग इसमें नहीं होने वाली है। अब सेंटर की बात कर लेते हैं तो सेंटर जो है एग्जामिनेशन सेंटर आपका कहाँ कहाँ पे होने वाला है। तो एग्जामिनेशन सेंटर का जो जगह है वो 5 जगह पे आपकी एग्ज़ाम होगी, जहाँ पे आपको चेन्नई दिया गया है, तिरुचिरापल्ली दिया गया है, मदुरई दिया गया है, तिरुनेलवेली दिया गया है, कोयम्बतूर दिया गया है। चेन्नई में जो एक सेंटर है, तिरुचिरापल्ली में 2 सेंटर है, मदुरई में 3 है। आप इस तरह से चेक कर लीजिएगा कि आपका एग्जामिनेशन सेंटर कहाँ कहाँ पे होने वाला है। अब एग्जामिनेशन फ़ी की बात कर लेते हैं तो S C, S C A, S T, D A P, P H candidate के लिए आपको थ्री फिफ्टी रुपीज़ यहाँ पे चार्जेस पे करने पड़ेंगे, एग्ज़ाम फ़ी होगा। और अदर कैंडिडेट के लिए आपको यहाँ पे सेवन हंड्रेड रुपीज़ पे करना पड़ेगा। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन जो आपको करना है वो W W W dot M R B dot T N dot G O V dot in के ऑफिशियल वेबसाइट पे आप जाके इसको रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं।
अब इसमें qualification की बात कर लेते हैं तो education qualification इसमें क्या होनी चाहिए। A bachelor degree in food technology और डेयरी टेक्नोलॉजी और बायोटेक्नोलॉजी और ऑयल टेक्नोलॉजी और एग्रीकल्चर साइंस और वेटनरी साइंस और बायोकेमिस्ट्री और माइक्रोबायोलॉजी और मास्टर डिग्री इन केमिस्ट्री और a bachelor degree in medicine from a university recognised by the university grant commission. अब जो है यहाँ पे आप देख सकते हैं food technology, dairy technology, biotechnology, oil technology, agriculture science, veterinary science, biochemistry और माइक्रोबायोलॉजी, इसमें आपका मास्टर डिग्री, बैचलर डिग्री होना ज़रूरी है, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। और इसमें जो कैंडिडेट होना चाहिए वो Tamil Nadu क्षेत्र के ही कैंडिडेट होने चाहिए और जो है सब्जेक्ट जो होना चाहिए एचएससी से रिलेटेड होना चाहिए, तभी आप इस फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। तो यहाँ पे आपकी vacancy जो होने वाली है ये आपकी परमानेंट जॉब नहीं होने वाली है। यहाँ पे आप देख सकते हैं food safety officer on temporary basis, temporary basis पे आपकी यहाँ पे जॉब होगी। Tamil Nadu food safety and drugs administration department से आपकी यहाँ पे जॉब होने वाली है, ये आपकी परमानेंट जॉब नहीं है। अगर आप इसकी एलिजिबिलिटी को फुलफिल करते हैं तो आप इस फॉर्म को ज़रूर अप्लाई कीजिएगा। अगर video पसंद आई होगी तो video को लाइक कर दीजिएगा, कमेंट कर दीजिएगा और इस video को शेयर कर दीजिएगा। आज के video में बस इतना ही, तब तक के लिए धन्यवाद।